हेलो एवरीवन, मेरा नाम है प्रांजल और आप देख रहे हैं polygonbox. आज की वीडियो में हम देखेंगे boolean modefier. इसकी मदद से हम किन्हीं दो ऑब्जेक्ट को एक साथ जोड़ सकते हैं या फिर घटा सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मुझे इस क्यूब और स्फीयर को आपस में जोड़ना घटाना है, उसके लिए हम boolean modefier इस्तेमाल कर सकते हैं। boolean modefier लगाने से पहले मुझे स्फीयर में विजिबिलिटी में थोड़ा चेंज लाना है, तो स्फीयर सिलेक्ट करेंगे, मेश प्रॉपर्टी में आएंगे, नीचे आएंगे, ऑप्शन है व्यूपोर्ट डिस्प्ले। यहाँ पर डिस्प्ले एज में हम टेक्सचर की जगह वायर को चुनेंगे। इससे जो है स्फीयर का फेस डेटा जो है वो बस हाइड हुआ है, वो अभी डिलीट नहीं हुआ है, बस हम उसे देख नहीं सकते। जैसे इस क्यूब में देख सकते हैं, इसमें फेस डेटा अभी भी है, बस वो हाइड हो गया है। अब हम इस क्यूब में boolean modefier ऐड करेंगे, तो इस क्यूब को सिलेक्ट करेंगे, modefier में जाएंगे, ऐड modefier, जनरेट boolean. अब यहाँ से हम इस स्फीयर को यहाँ से चुनेंगे, स्फीयर को क्यूब के पास ले जाएंगे। अब जो स्फीयर है उस क्यूब को घटा रहा है, की इंफॉर्मेशन उसमें से रिमूव हो रही है। हम इन्हें आपस में जोड़ भी सकते हैं। यहाँ ऊपर तीन ऑप्शन दिए हुए हैं, इनमें पहला इंटरसेक्ट, यूनियन और डिफरेंस। यूनियन का मतलब होता है जोड़ना, तो इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपस में जुड़ जाएंगी, एक नई इंफॉर्मेशन क्रिएट होगी। डिफरेंस का मतलब है ये स्फीयर इस क्यूब में से घटा देगा। और लास्ट ऑप्शन है इंटरसेक्ट। ये दोनों जहाँ पे मिल रहे होंगे वो इंफॉर्मेशन क्रिएट हो जाएगी, बाकी चीज़ें डिलीट हो जाएंगी। हमें घटाने वाला ऑप्शन चाहिए तो modefier में से डिफरेंस को चुनेंगे और उसके बाद ये इंफॉर्मेशन क्रिएट हो उसके लिए modefier को अप्लाई करेंगे। अब पुराने वाले स्फीयर को डिलीट कर देंगे। अब जो है हमारे पास एक नई इंफॉर्मेशन क्रिएट हुई है। boolean modefier का एक प्रैक्टिकल यूज़ देख लेते हैं। मुझे इस सिलेंडर में से एक होल चाहिए और उस होल को क्रिएट करने के लिए हम इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसको सिलेक्ट करेंगे, मेश डेटा में आएंगे, इसकी विजिबिलिटी जो है वायर पर सेट करेंगे। बड़े वाले सिलेंडर को चुनेंगे, modefier, इस आई ड्रॉपर पे क्लिक करने से हम इसे चुन सकते हैं। अब इसे नीचे ले जाएंगे। अब वो इन्फॉर्मेशन इसमें से होल क्रिएट कर रही है।
बड़े वाले सिलेंडर को चुनने के बाद modefier अप्लाई करेंगे। पुराने वाले सिलेंडर को डिलीट कर देंगे। अब हमारे पास एक सिलेंडर है जिसमें एक होल है। अब जो हमारे पास इंफॉर्मेशन बनी है इसमें ये फ्लैट शेडिंग पर है, इसे स्मूथ शेडिंग पे करेंगे, राइट क्लिक सेट स्मूथ। अब ये इन्फॉर्मेशन थोड़ी ख़राब दिख रही है क्योंकि सॉफ्टवेयर को नहीं पता कौन सी इन्फॉर्मेशन स्मूथ रखनी है या फिर फ्लैट। तो उसको ठीक करने के लिए आएंगे modefier, add modefier, normals, smooth by angle. उस पर क्लिक करने के बाद वो इन्फॉर्मेशन ठीक हो जाएगी। Sub division surface, इससे हम ज्योमेट्री को चार गुना कर सकते हैं और उसके किनारों को स्मूथ कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए इस क्यूब को सिलेक्ट करेंगे, modefier ऐड करेंगे, जनरेट sub division surface. ये क्यूब जो है एक गोले में बदल गया है। इसको और बदलने के लिए एडिट मोड में जाएंगे। अब जो है ये जो इन्फॉर्मेशन जो है इसके किनारों पर कोई दूसरी इन्फॉर्मेशन नहीं है तो वो इन्फॉर्मेशन स्मूथ हो जाती है। लेकिन अगर किनारों पर और इन्फॉर्मेशन रही तो इन्फॉर्मेशन स्मूथ नहीं होगी। जैसे कंट्रोल are, अब यहाँ पर और जियोमेट्री है इसलिए वो इन्फॉर्मेशन कम स्मूथ हुई है, यहाँ पर नहीं है इसलिए वो ज़्यादा स्मूथ हो गई है। हम इसे और बदल सकते हैं। हम subdivision surface में और इन्फॉर्मेशन ऐड कर सकते हैं इस नंबर को बढ़ा करके। अब ये थोड़ी बहुत गोली की तरह दिख रहा है। ऑब्जेक्ट मोड में आएंगे, इसकी स्मूथिंग जो है चेंज करेंगे। अभी जो इन्फॉर्मेशन बनी है वो वर्चुअल है, ओरिजिनल इन्फॉर्मेशन जो है ये बॉक्स जैसा शेप है वो है। तो हम इस गोली पे काम नहीं कर सकते हैं, सिर्फ बाहर वाले क्यूब पर ही काम कर सकते हैं। तो उस पर काम करने के लिए हमें modefier अप्लाई करना होगा। ऑब्जेक्ट अप्लाई modefier. अब हम एडिट मोड में जाएंगे तो उसकी जियोमेट्री पे काम कर सकते हैं। 3D modeling में sub division surface का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है और हम इसका अक्सर इस्तेमाल करते हैं अपना 3D मॉडल बनाने के लिए। तो इसकी प्रैक्टिस हम सेक्शन सी में करेंगे और इसका और इस्तेमाल देखेंगे कि हम इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं। जैसे अभी-अभी हमने ये टोपी बनाई है, Sub division surface में एक और चीज़ छूट रही थी कि इन किनारों को शार्प रखने के लिए हमें इंफॉर्मेशन ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। हमारे पास और भी तरीके हैं इसे शार्प रखने के लिए। तो एक एज सिलेक्ट करेंगे, स्मॉल प्रॉपर्टी विंडो में आएंगे, यहाँ पर ऑप्शन दिया हुआ है आइटम और सबसे नीचे है क्रीज। इसको बढ़ाएंगे तो वो किनारा जो है शार्प होने लगेगा। यही चीज़ हम बाकी एज के साथ भी करेंगे, इसको बढ़ाएंगे तो अब वो इन्फॉर्मेशन जो है शार्प हो गई है और हमें ये इंफॉर्मेशन ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। Bevel modefier, इससे हम किसी मेश ऑब्जेक्ट के एज इंफॉर्मेशन को और घुमावदार बना सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए इसमें bevel modefier ऐड करेंगे। इसमें जितने भी एज थे वो थोड़ा अलग दिख रहे हैं। हम इसमें सेगमेंट्स बढ़ा सकते हैं और इसके अमाउंट को कम ज़्यादा कर सकते हैं। हम इसके शेडिंग को स्मूथ करेंगे। बगैर modefier के ये ऐसा दिख रहा था, modefier के अब ये ऐसा दिख रहा है। अभी इस मेश ऑब्जेक्ट में जितना भी एज डेटा है सब पर जो है bevel modefier ऐड हुआ है। हम चाहते हैं सब पे नहीं, अब चुने हुए एज पर ही ये modefier ऐड हो, तो उसका भी एक ऑप्शन है। उसके लिए modefier पे आएंगे, एंगल की जगह चुनेंगे वेट। अब हम इसकी शेडिंग चेंज करेंगे। अब जाएंगे एडिट मोड में। अब जिस इंफॉर्मेशन को हमें घुमावदार बनाना है उसको सिलेक्ट करना है, स्मॉल प्रॉपर्टी विंडो में आना है, आइटम में यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है मीन bevel वेट, इसको बढ़ाएंगे। अब सिर्फ वो एज इंफॉर्मेशन ही घुमावदार होगा, बाकी नहीं। हम इसके अमाउंट को बढ़ा सकते हैं, सेगमेंट्स बढ़ा सकते हैं। अब सिर्फ सिलेक्टेड इंफॉर्मेशन ही घुमावदार होगी, सारी नहीं। और जो अभी जो इंफॉर्मेशन बनी है वो वर्चुअल है, उसे रियल ज्योमेट्री बनाने के लिए modefier अप्लाई करना होता है और वो केवल ऑब्जेक्ट मोड में ही होता है। अब जो इंफॉर्मेशन बनी है हम इस पे काम कर सकते हैं। Solidify modefier, इससे हम किसी थिन इंफॉर्मेशन को और मोटा कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए इसमें solidify modefier ऐड करेंगे, इसकी थिकनेस बढ़ाएंगे। अब वो थिन इंफॉर्मेशन मोटी हो गई है और जो इन्फॉर्मेशन बनी है अभी वर्चुअल है, इसे हम सिलेक्ट नहीं कर पाएंगे। तो इसे सिलेक्ट करने के लिए modefier अप्लाई करेंगे, ऑब्जेक्ट मोड में आएंगे, modefier अप्लाई करेंगे। अब हम इस इंफॉर्मेशन पे भी काम कर सकते हैं।
Skin modefier, इससे हम किसी वर्टेक्स या एज के चारों तरफ इंफॉर्मेशन क्रिएट कर सकते हैं। तो इसका एक एग्जांपल देख लेते हैं। पहले यहाँ पर सिर्फ एक वर्टेक्स को ही बचाते हैं, बाकी वर्टेक्स को डिलीट कर देते हैं। यहाँ पर केवल एक वर्टेक्स है, इस पर जो है skin modefier ऐड करेंगे। उस वर्टेक्स के चारों ओर एक इंफॉर्मेशन क्रिएट हो गई है। उसके बाद इस पर sub division surface ऐड करेंगे। अब उस वर्टेक्स को एक्सट्रूड करेंगे और करेंगे, इसको भी सिलेक्ट करेंगे। कीबोर्ड से कंट्रोल ए बटन दबाने पर हम इसके जो चारों तरफ इंफॉर्मेशन है उसको और मोटा पतला कर सकते हैं। अब ये थोड़ा बहुत पेड़ की टहनी की तरह दिख रहा है। अभी जो इंफॉर्मेशन बनी है वो वर्चुअल है, रियल नहीं है। तो इसे रियल बनाने के लिए modefier अप्लाई करेंगे, ऑब्जेक्ट मोड में जाएंगे। अब यहाँ पर हमारे पास दो modefier है, एक है skin modefier, एक है sub division surface. इन दोनों का ऑर्डर बहुत ज़रूरी है। जैसे पहले skin modefier आया है, बाद में sub division surface. हम इसके ऑर्डर को बदल भी सकते हैं। इस पर क्लिक करेंगे, होल्ड करेंगे और नीचे लाएंगे। अब इंफॉर्मेशन थोड़ी चेंज हो गई है क्योंकि sub division surface पहले आ गया, skin बाद में। तो modefier में हम दूसरा modefier ऐड कर सकते हैं, लेकिन उसका ऑर्डर हमें याद रखना होगा और modefier अप्लाई करते वक्त भी वो ऑर्डर बहुत ज़रूरी है। तो skin modefier ऊपर ले जाएंगे, इसे अप्लाई करेंगे, फिर sub division surface अप्लाई करेंगे। अब हम इसकी जियोमेट्री पे काम कर सकते हैं। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर तुम्हें मेरी videos पसंद आती हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching my videos.